पलायन उत्तराखंड में एक अभिशाप बन चुका है। इससे कैसे निपटे, यह एक बहुत महत्वपूर्ण विषय है। परिस्थितियां ऐसी हैं कि अपने घरों को छोड़ने के लिए पहाड़ी उत्तराखंड वासी विवश हैं। हालात ऐसे हो गए हैं कि गांव सुनसान होते जा रहे हैं। ऐसी परिस्थितियों में पुश्तैनी घरों की देखभाल और रखरखाव मुश्किल हो जाता है। पलायन आयोग की रिपोर्ट के मुताबिक अल्मोड़ा जनपद में वर्ष 2001 से 2011 तक 10 सालों में करीब सत्तर हजार लोग पैतृक गांव से पलायन कर गए। छह सौ छियालीस पंचायतों से 16,207 लोगों ने स्थायी रूप से गांव छोड़ दिया है। अब इन लोगों के दोबारा वापस गांव लौटने की संभावनाएं नहीं है। आयोग की रिपोर्ट में कहा गया है कि जनपद की 11 विकास खंडों से सात दशमलव एक तीन प्रतिशत लोगों ने गांव के नज़दीकी शहरी क्षेत्रों में पलायन किया है। पलायन आयोग द्वारा राज्य बनने के पहले 8 से 10 वर्षों के हालात की अनदेखी करने से पलायन के कारणों की सही तस्वीर का पता लगाया जाना मुमकिन नहीं। रिपोर्ट कहती है कि 10 साल में 700 गांव बंजर हो गए। 3.83 लाख लोगों ने अपना गांव ही छोड़ दिया। इनमें से एक लाख अठारह हजार नौ सौ इक्यासी लोगों ने स्थायी तौर पर उत्तराखंड को बाय बाय कह दिया। इन सभी परिस्थितियों को देखते हुए गांव में वीरान पड़े घरों में दोबारा रौनक लौटे एक युवा हरीश जोशी ने UKशान नाम से एक मुहिम प्रारंभ की है। हरीश जोशी अभी नरेंद्र नगर रौंदेली वार्ड से क्षेत्र पंचायत सदस्य हैं। ये इंजीनियरिंग में मास्टर डिग्री हैं और इसी सर्विस को digital W W W dot U K Shan dot com रूप देकर इन्होंने पूरे उत्तराखंड में चला दिया है। हरीश पूर्व कैबिनेट मंत्री लखीराम जोशी के पुत्र हैं। शुरुआत अपने गांव से कर चुके हैं। हरीश कहते हैं कि ब्लॉक लेवल से भी यह कार्य पूर्ण करवाने हेतु प्रयास किए जाएंगे ताकि घरों से दूर रहे प्रवासी बिना किसी चिंता के अपने घरों से जुड़े रहें।
UKशान मेरा घर मेरी संस्कृति मेरी पहचान के अंतर्गत हम एक ऐसा कार्यक्रम संचालित कर रहे हैं जिस कार्यक्रम के अंतर्गत हमारे गांव में, हमारे क्षेत्र में जो वीरान पड़े घर हैं उनको पुरानी पहचान दिलाने का हम लोग काम कर रहे हैं।
उत्तराखंड उत्तर प्रदेश के पर्वतीय हिस्सों को अलग करके एक पर्वतीय राज्य बनाया गया था, लेकिन व्यावहारिक तौर पर पर्वतीय प्रदेश की जीवन पद्धति के हिसाब से विकास का आधारभूत ढांचा बनाने के बारे में सिर्फ जुबानी जमा खर्च होता रहा। दुर्भाग्य यह रहा कि राज्य बनने के बाद भी यहाँ कुछ खास नहीं बदला।